कल्पना कीजिए आप सोकर उठते हैं और पाते हैं कि एक रोकी ना जा सकने वाली प्राकृतिक आपदा के कारण इंसानों की पूरी आबादी का सफाया हो जाएगा। या और भी ज्यादा सटीक होने के लिए मैं कह सकता हूं कि 96.7% लोग। सुनकर डर तो लगता है ना? शुक्र है कि ऐसा कुछ हमारे साथ नहीं होने वाला। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि ऐसा कुछ पहले नहीं हुआ है। हमारे पूर्वजों के लिए विलुप्त होने की परिस्थिति तो आई थी, ये सच है। तो आइए आज हम घड़ी को ले चलते हैं उस समय में जब 96.7% इंसान मारे गए थे। आज लगभग 8 बिलियन से भी ज्यादा इंसान जिंदा हैं। ये कल्पना करना कठिन है कि हम कभी एक लुप्त प्राय प्रजाति थे, लेकिन ये बात सच है, एक समय ऐसा भी था जब वक्त बहुत खराब था और हो सकता था कि हम लुप्त भी हो सकते थे। लेकिन शुक्र है कि हमारे पूर्वजों का नसीब अच्छा था और वे इंटेलिजेंट थे। उनकी बदौलत हम आज भी जिंदा हैं। क्या आप जानना चाहते हैं कि हमने ये सब कैसे मैनेज किया? तो तैयार हो जाइए, क्योंकि आज हम आपको अतीत में ले जाएंगे। 1,95,000 साल पहले दुनिया आज की तुलना में लगभग पहचानने योग्य नहीं थी। उस वक्त ना तो कोई शहर था, ना गाड़ियां थी, ना ही सेलफोन और या फिर किसी तरह का फास्ट फूड रेस्टोरेंट, और हाँ, वाईफाई तो बिल्कुल भी नहीं था। <laughs> लेकिन 2020 की पृथ्वी और एक सौ पंचानवे सहस्त्राब्दी पहले पृथ्वी के बीच सबसे महत्वपूर्ण अंतर तापमान और जलवायु में था। उस वक्त हमारी पृथ्वी काफी ठंडी थी, जिसके कारण बिग चिल, या फिर अगर आप वैज्ञानिक भाषा में जानना चाहते हैं तो इसे हम मरीन आइसोटोप स्टेज 6 भी कह सकते हैं। लगता है मैंने अभी-अभी सुना कि आप मुझसे पूछ रहे हैं कि मरीन आइसोटोप स्टेज क्या है, तो मैं आपको बता दूं कि मरीन आइसोटोप स्टेज पृथ्वी की जलवायु के इतिहास में बारी-बारी से गर्म और ठंडे कालखंड हैं। इन अलग-अलग स्टेजेस को पृथ्वी के इतिहास में और अधिक संख्या में सौंपा गया है और गहरे समुद्र के कोर नमूनों से डेटा का अध्ययन करने वाले वैज्ञानिकों द्वारा मापा जाता है। आइसोटोप के लेवल, जिसे ऑक्सीजन 18 के नाम से भी जाना जाता है, उससे पता चलता है कि उस समय बर्फ की चादरें कितनी प्रचलित थीं। महासागरों के तेल सहित दुनिया भर के तलछटों द्वारा जितनी ज्यादा ऑक्सीजन 18 एब्जॉर्ब होती, जिससे समुद्री तल भी शामिल होते हैं, उस अवधि में बर्फ के अधिक गंभीर ग्लेशियल का निर्माण होता था। अभी हम जिस पीरियड में रह रहे हैं उसे मरीन आइसोटोप स्टेज 1 के नाम से जाना जाता है, जो पृथ्वी के इतिहास का बेहतरीन खंड है। मरीन आइसोटोप स्टेज 6 1,95,000 साल से 1,23,000 साल तक चला और उस समय के दरमियान सैंपल्स ये दर्शाते हैं कि ऑक्सीजन 18 की मात्रा बहुत ज्यादा है। इस इंफॉर्मेशन के साथ हम ये समझते हैं कि पृथ्वी पर उस वक्त बहुत ज्यादा ठंड थी और एक्सपर्ट्स इसे ग्लेशियल पीरियड के नाम से बुलाते हैं। हमारे पूर्वज इसे एक बुरी खबर कहते थे। अगर वे मॉडर्न लैंग्वेज समझते तो यकीनन वे भी यही कहते। तापमान जो पहले कभी गर्म हुआ करता था, जिसमें कभी पेड़ पौधे उग सकते थे, वो अचानक से कम होने लगा। अगर हम इसे आज के ग्लोबल एवरेज से कंपेयर करें तो उस वक्त ग्लोबल टेम्परेचर 10 डिग्री सेल्सियस या 18 फ़ारेनहाइट जितना हुआ करता था और इस तरह की ठंड का असर दुनिया पर बहुत ज्यादा था। इस ठंड के मौसम ने सूखे की स्थिति इतनी ज्यादा गंभीर कर दी कि यूरोप, एशिया और अफ्रीका की कई जगहें रहने लायक नहीं थीं। ना तो पौधे और ना ही उन्हें खाने वाले जीव जीवित रह सकते थे और जीवन वहाँ व्यतीत करना पड़ा जहाँ थोड़ी गर्मी हुआ करती थी। अगर वे किस्मत वाले होते तभी उन्हें ऐसी जगह रहने को मिलती, लेकिन पृथ्वी का वो भाग जिसे आज हम अफ्रीका के नाम से जानते हैं, जीवन के लिए परिस्थितियाँ काफ़ी टेम्परेट थीं, जहाँ जीवन व्यतीत किया जा सकता था और यहीं सारे इंसान रहते भी थे। नहीं नहीं नहीं, बहुत ज़्यादा खुश होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वहाँ पर आपको कोई राज्य या शहर नहीं मिलेंगे, क्योंकि ऐसा होने के लिए आपको बहुत सारे सोर्सेज की ज़रूरत पड़ती है, खास करके ग्लेशियल पीरियड के दरमियान बड़ी आबादी का एक जगह पर बसना नामुमकिन सा था। लेकिन होमोसेपियंस जो आसपास थे उनके लिए अफ्रीका घर था। इनफैक्ट सत्तर हज़ार साल पहले तक मानवता बड़ी संख्या में अफ्रीका की सीमाओं से आगे नहीं बढ़ी थी और उस वक्त आबादी का छोटा होना समझ में आता है, क्योंकि रिसोर्सेज काफ़ी लिमिटेड हुआ करते थे, तो दूर दूर तक जाना तो पॉसिबल ही नहीं था। उस वक्त समुदाय काफ़ी छोटे थे, नोमड्स थे और दूर दूर थे, और तो और अच्छे समय में भी मानव आबादी बहुत कम थी। अपने अधिकांश अस्तित्व के लिए आधुनिक मनुष्यों के पूर्वजों, जिनमें होमो इरेक्टस और होमो निएंडरथलेंसिस जैसे गैर होमो सेपियंस की आबादी शामिल है, उन्होंने पॉपुलेशन में रहने के ट्रेंड को कायम रखा। इंसान की कुल आबादी लगभग चार लाख साल पहले दस हजार से तीस हजार के बीच थी। पर्सपेक्टिव के लिए उस वक्त इंसानों की संख्या की तुलना हम आज धरती पर मौजूद पोलर बेयर से कर सकते हैं और इस बात की बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी कि मानव जनसंख्या आकार अगले साढ़े तीन लाख वर्षों के लिए पर्याप्त रूप से विस्तार करना शुरू कर देगी। लेकिन इन सब चीजों के बीच बिग चिल की शुरुआत हुई और ये आंकड़े और कम हो गए। जब मरीन आइसोटोप स्टेज सिक्स अपने चरम पर था, ठंड अब आने वाली नहीं थी, बल्कि पहले से यही थी और परिस्थितियां काफी बुरी थीं। अभी तक इंसान गर्म तापमान में रह रहे थे और शिकार कर रहे थे और अफ्रीका के सूर्य की रोशनी के नीचे रह रहे थे, लेकिन अब उनके जीवित रहने पर संदेह था, क्योंकि पृथ्वी के पानी का ज्यादातर भाग ग्लेशियर में ट्रैप होता जा रहा था और दुनिया एक रेगिस्तान में बदल रही थी और दुनिया में हर जगह ठंड, सूखा और बंजर जगह ही रह गई थीं। रहने योग्य भूमि धीरे धीरे दुर्लभ होती जा रही थी और मानवों के पास दो ही ऑप्शन थे, या तो वे बैठकर ठंड सहें और फिर भूख के मारे मर जाएं, या पैकअप करके वहां से निकल लें। लेकिन अफसोस कि बहुत से इंसानों को समय से समझ नहीं आया कि अब उन्हें यहाँ से निकल जाना चाहिए, या फिर ये भी हो सकता है कि वे हैबिटेबल हॉटस्पॉट से काफ़ी दूर थे, जिसके कारण अब वे हमारे बीच नहीं हैं। और बाकी के कुछ इंसान छोटे-छोटे समूह में बंट गए और हैबिटेबल लैंड्स की खोज में निकल पड़े। लेकिन इनमें से कुछ किस्मत वाले ही थे जो कि अपनी मंजिल तक पहुंच पाए। हर मोड़ पर खतरा उनकी मौत की तरह इंतजार कर रहा था और समय में मानवों की आबादी 600 लोगों जितनी रह गई थी। जी हाँ, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं, 600। मरीन आइसोटोप सिक्स के कारण इंसानों की आबादी लगभग विलुप्त होने की कगार पर आ गई थी, जो आबादी बिग चिल से पहले 18,000 जितनी थी। मतलब ये था कि हमारे अनुमान के अनुसार 96.7% इंसानों की आबादी मर चुकी थी और जिससे मानवता के भविष्य का भार 3.3% लोगों के कंधों पर छोड़ दिया गया।
इस बात को ध्यान में रखते हुए कि आबादी पहले ही बहुत कम थी, इंसान विलुप्त होने के कगार पर थे, इससे पहले कि उनकी आबादी बढ़ सके। मनुष्यों का वो छोटा समूह जो जीवित रहा, दक्षिण अफ्रीका के समुद्र तट पर जाकर शुष्क रेगिस्तानों में रहा और ग्लेशियर के एक्सपेंशन से खुद को बचा पाने में सफल रहा। और तो और ऐसे बुरे समय में हमारे पूर्वज उपलब्ध संसाधनों का लाभ उठाकर अपनी पहले से ही प्रभावशाली बुद्धि का अच्छे से उपयोग कर रहे थे। इनफैक्ट कुछ एक्सपर्ट्स ने तो ये भी कहा है कि हमारे पूर्वजों की चारों ओर घूमने की, एडॉप्ट करने की क्षमता के कारण ही आज हम इतनी मुश्किलों का सामना करने के बाद भी जीवित हैं। अगर सीधे शब्दों में कहूँ तो बुरे समय में स्मार्ट होने से फायदेमंद साबित होगा। अब इंसान जो जीवित थे वो या तो हरे या फिर नीले क्षेत्रों में थे, मतलब कि समुद्र के पास, जिसका योगदान इन स्पीशीज के जीवित रहने में बहुत ज्यादा है, इसीलिए समुद्र इतना ज्यादा महत्वपूर्ण है। तो शुरुआत के लिए इन क्षेत्रों में समुद्र में बारी बारी से गर्म और ठंडी धाराएं थीं, जिसका अर्थ था कि ये पूरी तरह से समुद्री जीवन से भरा हुआ था, जिसमें सी स्नेल्स, कभी-कभी सील और व्हेल जैसे प्राणी शामिल थे, जो न्यूट्रिएंट्स में काफी अच्छे थे। हालाँकि सबसे महत्वपूर्ण खाना जो था वो थी शेलफिश। जी हाँ, साउथ अफ्रीकन कोस्ट पर भरपूर मात्रा में थी और यही सारी चीजें थी जो इंसानों के लिए प्रोटीन का साधन थी और सालों तक ये चीजें भरपूर मात्रा में अवेलेबल रहीं। इस बात को ध्यान में रखते हुए कि खाने की कमी हर तरफ कितनी ज्यादा थी, कुछ एक्सपर्ट्स का कहना है कि इतिहास के इस पॉइंट पर समुद्र ही इंसानों के लिए जीवित रहने का कारण है। हालाँकि ये बात बहुत हद तक सच भी है, लेकिन सिर्फ समुद्र ही नहीं था जो इन टेम्परेट आइलैंड में खाने का स्रोत था। यहाँ पर पेड़ पौधे भी भरपूर मात्रा में मौजूद थे और इनमें से कई पौधे ऐसे थे जो इन ठंडे पर्यावरण से निपट सकें और अपने अंडरग्राउंड स्टोरेज ऑर्गन्स के कारण, जिसमें भारी मात्रा में कार्बोहाइड्रेट्स अवेलेबल थे और ये एनर्जी का एक बहुत ही अच्छा स्रोत था। और जब मौसम ने खुले घास के मैदानों को उठने दिया तो हमारे पूर्वज अंतलोप जैसे मैमल्स का शिकार करने लग गए। कुल मिलाकर जहाँ तक सर्वनाश के बाद के ठिकाने हैं, इंसानों को वास्तव में साउथ अफ्रीका में जैकपॉट हाथ लगा था। आगे उत्तर में शुष्क बंजर भूमि की तुलना में दक्षिण के तटीय क्षेत्र ईडन गार्डन की तरह थे। जो भी लोग वहाँ पर रह रहे थे उनके पास उनके डाइट में शामिल करने के लिए बहुत से न्यूट्रिएंट्स मौजूद थे और वे आबादी को एक बार फिर से आगे बढ़ाने के लिए पूरे तरह से तैयार थे। अगर आप समझ रहे हैं कि मैं क्या कहना चाहता हूँ। हालाँकि ये सब कुछ इतना आसान नहीं था, क्योंकि इस छोटी आबादी बीमारियों और पर्यावरणीय आपदाओं से संवेदनशील थी। इसका मतलब ये था कि जो भी लोग वहां पर रिफ्यूजी थे, अगर उनसे लोगों को किसी तरह का वायरस हुआ तो पूरी आबादी खतरे में पड़ सकती थी। फिर अगर बाढ़ आई तो साथ ही अनफेवरेबल जेनेटिक ट्रेट्स जैसे कि हेरिडिटरी बीमारियां आराम से एक दूसरे के पास हो सकती थीं और ये ह्यूमन काइंड के सर्वाइवल के लिए सबसे बड़ा प्रश्न था। उनके सामने इतनी सारी परेशानियां थीं। ये काफी काबिले तारीफ है कि हमारे पूर्वज इस तरह की कठिन परिस्थितियों के बावजूद बच निकले, बिग चिल के खत्म हो जाने के बाद भी। लेकिन ऐसा नहीं था कि बिग चिल सिर्फ हमारे बीच कुछ ही महीनों, साल, दो साल या फिर एक दशक के लिए था। बिग चिल, जिसे हम मरीन आइसोटोप स्टेज सिक्स के नाम से जानते हैं, वो सत्तर हज़ार साल तक हमारे बीच रहा। पृथ्वी के इस इतिहास की अनगिनत पीढ़ियाँ जीवित रहीं और मरी, और कई लोगों को तो ये भी नहीं पता था कि गर्मियाँ कैसी होती हैं। ये काफी बुरा है ना? बेशक जो भी इंसान इस ठंड में जिंदा थे उनको कुछ पता नहीं था, और शायद ये अच्छे के लिए ही था क्योंकि उस वक्त उनके लिए जिंदा रहना बहुत ज़रूरी था। हमें एक नज़र साउथ अफ्रीका की गुफाओं पर भी डालनी चाहिए, जिसे हमारे पूर्वजों का घर कहा करते हैं। आप जितनी कल्पना कर सकते हैं, बिग चिल के सर्वाइवर उससे भी ज़्यादा इंटेलिजेंट थे, और ऐसा सिर्फ इसलिए नहीं क्योंकि वे साउथ में अभी भी जीवित थे, लेकिन इसलिए भी क्योंकि इतने ज़्यादा चैलेंजेस का सामना करने के लिए उन्होंने काफ़ी क्रिएटिव तरीके आजमाए। दक्षिण अफ्रीका में क्लासिस नदी के किनारे कई गुफाएं हैं जो कि इन 600 लोगों का घर हुआ करती थी। इनमें से एक गुफा को पी बी थर्टीन बी का नाम दिया गया है। यहाँ ऐसी कलाकृतियां हैं जो कि बताती हैं कि इंसान यहाँ रहते थे, उन्होंने काफ़ी तरक्की की। गुफा में मिले सबूतों के अनुसार ये पता चलता है कि हमारे पूर्वजों ने शेल फिश का इस्तेमाल सिर्फ खाने के लिए नहीं बल्कि डेकोरेशन के लिए भी किया है, और उन्होंने शेल को उसकी सुंदरता के लिए संभाल कर रखा है। उनके इन डेकोरेटिव शेल्स को उनके नक्काशी और पेंटिंग के कामों से आसानी से रिलेट किया जा सकता है। यहाँ तक कि गुफा में रहने वाले लोग अपने हथियारों का ध्यान आग की मदद से रखते थे, जिससे वे और भी ज्यादा मजबूत और इफेक्टिव बन जाएं। पी बी थर्टीन बी गुफा की खोज से पहले माना जाता था कि हीट ट्रीटमेंट के तरीके की खोज बीस हजार साल पहले फ्रांस में हुई थी, लेकिन जैसा कि हमें पता है हमारे पूर्वज समय वक्र से लगभग एक लाख वर्ष आगे आए थे। अपने इंटेलिजेंस के कारण ही वे बिग चिल जैसी परिस्थितियों का सामना कर पाए थे, या फिर हो सकता है कि परिस्थितियां ही कुछ ऐसी थीं कि वे इसके अनुकूल ढल गए। वो कहते हैं ना, आवश्यकता ही आविष्कार की जननी है। उनकी बुद्धिमत्ता से ही आज कोई भी यहाँ उनके सर्वाइवल के बारे में बात करने के लिए जीवित है, वरना नहीं होता। जैसा कि आपने ध्यान दिया होगा, मैं इन सर्वाइवर को अपने पूर्वज बुला रहा हूँ, लेकिन इसमें कोई सामान्यीकरण नहीं है। बिग चिल के दौरान इंसानों की आबादी में इतनी तेजी से कमी आई थी। इस बात की बहुत अधिक संभावना है कि हर व्यक्ति जिसे आप कभी मिले हैं या कभी मिलेंगे, उन 600 या उससे अधिक बचे लोगों के साथ पूर्वजों को साझा करता है। ऐसा इसलिए है क्योंकि मरीन आइसोटोप स्टेज सिक्स जैसी भयंकर स्थिति को देखने के बाद इंसानों को काफी अड़चनों का सामना करना पड़ा था। हमारी जनसंख्या इतनी कठिन परिस्थितियों से गुजरी है कि हमारे पास दो ही रास्ते थे, या तो स्पीशीज विलुप्त हो जाए या फिर जेनेटिक डाइवर्सिटी के साथ रिकवर कर ले। अगर इनमें से कोई भी वेरिएबल थोड़ा सा भी शिफ्ट हुआ होता तो इंसान और भी बड़ी मुसीबत में फंस सकते थे और वे पृथ्वी के इतिहास में रडार पर एक ब्लिप के बराबर ही होते। तो शुक्र है कि इंसान इन सभी परिस्थितियों से उबर पाए। लेकिन सच में जिस तरीके से हम सर्वाइव किए वो काफ़ी इंटरेस्टिंग है और जानने योग्य भी। ऐसा होने की संभावना है कि हम सभी जीवित बचे लोगों का ही अंश हैं। इसका मतलब यह है कि हमारी जेनेटिक डाइवर्सिटी जानवरों की तुलना में काफ़ी कम है और ये बिग चिल नहीं होता तो हमें इंसानों की गेनेटिकली डाइवर्स रेंज देखने को मिलती। तो हमारे पास बड़े समुदायों में एक साथ खींचने के लिए इतनी मजबूत अनिवार्यता कभी नहीं होती। हमारे पूर्वजों और अन्य थोड़ा आनुवांशिक रूप से मनुष्यों के अलग अलग समूहों के बीच मतभेद दूर करने के लिए बहुत महान साबित हो सकते हैं। या फिर ऐसा भी हो सकता था अलग अलग इंसानों के बीच काफी मतभेद होते रहते और युद्ध होते रहते। और कौन कह सकता है कि हमारे पूर्वजों ने जीत हासिल की होगी और दूसरों द्वारा मिटाए नहीं गए थे, जिनके आनुवांशिकी ने उन्हें अधिक ताकत या बढ़ी हुई बुद्धि प्रदान की थी। लगभग विलुप्त होने की स्थिति में एक के रूप में एकजुट होने की आवश्यकता के बिना सभ्यता कभी उभर नहीं पाती, एटलीस्ट उस तरीके से तो नहीं जिस तरीके से हम समझते हैं। लेकिन जैसा कि हम जानते हैं, सभ्यता का जन्म हुआ क्योंकि हम सब एकजुट होकर काम कर रहे थे। हमारे साझा आनुवांशिक इतिहास में इस संकीर्ण पलायन के साथ ऐसा लगता है कि मानव से मानव संबंध वास्तव में हमारे खून में है। इसीलिए शायद हमारे लिए सोशलाइजेशन बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, हम में से ज़्यादातर लोगों के लिए। लेकिन सोचिए, अगर हम खुद को एक बड़ा परिवार ना मानते तो क्या होता? शायद हमारे भविष्य में और भी ज़्यादा मुश्किलें होती। लेकिन क्योंकि हम सभी उन 600 लोगों के ही वंशज हैं, इसलिए एक दूसरे से मारा मारी करने के बारे में हम सोच भी नहीं सकते। लेकिन खत्म होने के बाद मानवता का क्या हुआ? भाई, सत्तर हजार सालों तक सब कुछ जमा रहा और इंसान भी बंधे हुए थे। जैसे जैसे परिस्थितियों में सुधार होने लगा, बर्फ पिघलने लगी, सब कुछ नॉर्मल होने लगा और सात सदियों तक एक ही जगह पर कैद रहने के बाद इंसान खाने की खोज में दूसरी जगहों पर जाने लगे, जैसा कि हम बता सकते हैं। सबसे पहले वे ईस्ट अफ्रीका गए और फिर ऐसे में धीरे धीरे दुनिया भर में फैलने लगे। लेकिन ये सब इंसानों के लिए आसान नहीं था, क्योंकि उन्हें कई आपदाओं का सामना करना पड़ा, जैसे कि पचहत्तर हजार साल पहले जो भी हुआ, सुपर वैल्कनो का विस्फोट, जिसमें इतना ज्यादा प्रदूषण हुआ कि सालों तक सूर्य को देखना मुश्किल हो गया और इसमें अनगिनत मानव समुदायों की मौत हो गई। हमें एक और बार आइस एज का सामना करना पड़ा, लेकिन इस बार भी हम बच गए क्योंकि हम साउथ की ओर बढ़ चले। हालाँकि हमारी ह्यूमैनिटी ने कई बार चैलेंज का सामना किया, जिसके कारण हर बार इंसानों ने खुद को विलुप्त होने से बचाया और हमारी आबादी को एक बिलियन तक पहुंचने में लगभग 1804 सीई तक का समय लगा। और पता नहीं, शुक्रिया अदा करूं कि अफसोस, उस समय से लेकर आज तक आबादी ने कम होने का नाम ही नहीं लिया। आप जो भी सोचें हमें नीचे कमेंट सेक्शन में आकर जरूर बताएं। लेकिन आप मानवता के बारे में जो भी सोचें, एक बात जो है वो सच है कि अगर हमारे पूर्वज अपनी बुद्धिमत्ता का इस्तेमाल नहीं करते और उन कठिन परिस्थितियों का सामना नहीं करते या शेलफिश खाकर जीवित नहीं रहते, तो शायद हमारी प्रजाति एक लाख पंचानवे हजार साल पहले ही विलुप्त हो जाती और आप शायद आज ये वीडियो ना देख रहे होते या फिर वेब पर ब्राउजिंग ना कर रहे होते या शायद हमारा कोई नामो निशान ही ना होता। सच में ये सर्वाइवर हमारे असली हीरो हैं और उनकी कहानी बताना मेरे लिए आज गर्व की बात है। आज हम सब यहाँ पर हैं, इसके पीछे उन लोगों का स्मार्ट दिमाग और हमारे गहरे समुद्र का हाथ है। देखने के लिए शुक्रिया।